Joburg Super Kings और रॉयल्स दक्षिण अफ्रीका टी बीस लीग के सत्रहवें मैच में DP World Wanderers Stadium, Sandton, दक्षिण अफ्रीका में 24 जनवरी 2024 को मुकाबला कर रहे हैं। रॉयल्स ने इस सीजन में पाँच मैचों में चार जीते हैं। क्रिकेट के इस खेल में कौन जीतेगा? रॉयल्स को प्रतिष्ठान बढ़ाने के लिए अपने पिछले मैच में मी केप टाउन को घर पर हराने के बाद रॉयल्स ने अब पाँच मैचों में चार जीते हैं। Joburg Super Kings की फॉर्म। लेकिन इससे पहले यदि आप इस मैच से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। वे आपको मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले बताएँगे कि कौन सी टीम मैच जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। तो कृपया देर न करें और जल्दी ही क्रिकेट एनालिसिस में शामिल हों। तो आगे बढ़ते हैं। सुपर किंग्स ने हाल के मैचों में कई हारें झेली हैं। मी Cape Town, Durban Super Giants और Paarl Royals को हराकर। हालाँकि उन्होंने प्रिटोरिया कैपिटल्स के खिलाफ एक जीत हासिल की। रॉयल्स के खिलाफ यह आगामी मैच उन्हें खुद को सुधारने का एक अवसर देता है। यह एक रोचक मुकाबला होने का वादा करता है। गेंदबाजी के पक्ष से जोबर्ग की कई सारी ताकतें हैं। लिजार्ड विलियम्स, एक सीमर, इस सीजन में नौ विकेटों के साथ चार इनिंग्स में शीर्ष विकेट ग्राहकों में से एक रहे हैं। लेग स्पिनर इमरान ताहिर का भी एक प्रभावशाली इकोनॉमी दर है, जो छह दशमलव चार छह है। हालाँकि प्रोटीज स्टार जेराल्ड कोएट्सी की अनुपस्थिति के साथ विलियम्स और बाएँ आर्मर नंद्रे बर्गर को गेंदबाजी की हमायत जारी रखनी होगी। कोएट्सी ने दक्षिण अफ्रीका के दूसरे टेस्ट के खिलाफ चोट का सामना किया था और तब से उन्हें साइडलाइन कर दिया गया है। इस मैच के लिए उनके वापसी की संभावना है। लेस do प्लुए ने जोबर्ग के इस सीजन में बहुत बड़े रन स्कोरर का कार्य किया है। चार इनिंग्स में एक सौ तिरपन रन बनाए हैं। उनका लगभग 40 का औसत है और स्ट्राइक रेट उनकी अधिकतम 160 के आसपास है। हालाँकि बैटिंग के पक्ष से टीम को अतिरिक्त समर्थन की आवश्यकता है। कोई भी अन्य जोबर्ग बैटर do प्लुए के प्रदर्शन को मेल करने के करीब नहीं आया है। इंग्लैंड के मोइन अली चार इनिंग्स में नब्बे रन के साथ सबसे करीबी हैं। Joburg Super Kings की पूर्वानुमानित lineup: Reeza Hendricks, Faf du Plessis, Leus du Plooy, Moeen Ali, Sibonelo Makhanya, Donovan Ferreira, David Wiese, Romario Shepherd, Lizaad Williams, Nandre Burger, Imran Tahir. Paarl Royals का रूप। Paarl Royals ने प्रदर्शन किए हैं जो कि प्रशंसनीय हैं और खिताब के लिए मजबूत प्रतिद्वंद्वियों के रूप में खड़े हो गए हैं। उनका अंतिम लक्ष्य है वर्तमान चैंपियन सनराइजर्स ईस्टर्न केप को गिराना। प्रारंभ में पारल ने एसए बीस सीजन की शुरुआत में तीन सीधे जीत हासिल की, लेकिन एमआई केप टाउन के खिलाफ हार भी खाई। हालाँकि उन्होंने त्वरितता से बाधित की और ठीक बाद में उसी प्रतिद्वंद्वी को हराया। 2024 एसए बीस में जोहानिसबर्ग के खिलाफ मैच के दौरान जॉस बटलर ने अद्वितीय बैटिंग कौशल दिखाया, जबकि लुंगी एनजीडी ने गेंदबाजी में एक उल्लेखनीय प्रदर्शन प्रस्तुत किया। आने वाले मैच में इन दोनों खिलाड़ियों की महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाने की उम्मीद है। एनजीडी वर्तमान सीजन के एसए बीस में सबसे ज्यादा विकेट्स के धारी हैं, जबकि बटलर ने बैटिंग क्रम के शीर्ष पर उत्कृष्ट प्रदर्शन प्रस्तुत किया है। बटलर के साथ ही उनके अंग्रेजी सहकर्मी जेसन रॉय ने भी शानदार प्रदर्शन किया है। रॉय ने हाल ही में केप टाउन के खिलाफ मैच जीतने वाले अड़सठ रन बनाए, जिससे उनकी आने वाले मैचों के लिए आत्मविश्वास में वृद्धि हुई। पारल के पास मजबूत स्थानीय प्रतिभाएं भी हैं, मिचेल वैन ब्यूरेन और डेविड मिलर, जो मध्य क्रम में एक मजबूत संयोजन प्रदान करते हैं। यदि पारल इस मैच में जीत हासिल करता है तो यह इस सीजन की पांचवीं जीत होगी। हालांकि यह उन्हें सेमीफाइनल में स्थान नहीं देगा, यह उन्हें कदम से कदम मिलाकर ला सकता है, अन्य मैच के परिणामों के इंतजार में। हालांकि पारल को उत्साहित जोहानिसबर्ग टीम से कठिन चुनौती का सामना करना चाहिए, जिन्होंने हाल ही में 2024 एसए 20 सीजन में अपनी पहली जीत हासिल की है। Paarl Royals का पूर्वानुमानित lineup: Jason Roy, Jos Buttler, Wihan Lubbe, David Miller, Mitchell van Buuren, Fabian Allen, Andile Phehlukwayo, John Fortuin, Lungi Ngidi, Tabraiz Shamsi, Obed McCoy. Super Kings ने अपने पिछले मैच में प्रिटोरिया कैपिटल्स के साथ मुकाबला किया, जहां कैपिटल्स ने टॉस जीता और बैटिंग करने का निर्णय लिया। उन्होंने 20 ओवर में 9 विकेट के नुकसान के साथ कुल एक सौ सड़सठ रन बनाए। सुपर किंग्स के लिए रोमारियो शेपर्ड और लिजार्ड विलियम्स ने तीन तीन विकेट लिए। सुपर किंग्स ने 18 ओवरों में एक सौ अड़सठ रन का लक्ष्य छाकर छह विकेटों के साथ मैच जीता। डोनोवन फेरेरा ने सबसे अधिक स्कोर किया और 20 डिलीवरी पर छप्पन रन के साथ अनबीटन रहे। रॉयल्स ने अपने पिछले मैच में एमआई केप टाउन के साथ मुकाबला किया, जहां एमआई ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का निर्णय लिया। रॉयल्स ने बोर्ड पर तीन विकेट के नुकसान के साथ कुल एक सौ बासठ रन बनाए। जेसन रॉय और जॉस बटलर ने टीम के लिए एक एक है एल्फ सेंचुरी बनाई। रॉय ने सबसे अधिक स्कोर किया और छियालीस डिलीवरी पर उनहत्तर रन बनाए। एमआई ने 18.2 ओवर में 103 रनों पर आउट होकर हार का सामना किया। जॉन फॉर्च्यून ने रॉयल्स के लिए तीन विकेट लेकर चार ओवर में पंद्रह रन दिए। तो यदि आप जानना चाहते हैं कि कल के मैच में कौन जीतेगा, तो आप स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर से संपर्क कर सकते हैं। वे आपको मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले बताएंगे कि मैच जीतेगी कौन टीम और कौन टीम हारेगी। तो देर किस बात का, जल्दी ही Raghav क्रिकेट विश्लेषण में शामिल हों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगले वीडियो में मिलेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।